Mahabharata काल से यहाँ रखे हैं कर्ण के कवच और कुंडल। जब भी महाभारत का जिक्र होता है, उसमें श्री कृष्ण के साथ ही दानवीर कर्ण का नाम जरूर आता है। कर्ण महाभारत के उन योद्धाओं में से एक है जिनके दान के किस्से ज्यादातर पुराणों में लिखे गए हैं। कर्ण का जन्म एक खास कवच और कुंडल के साथ हुआ था। कवच और कुंडल के धारण होने तक कोई उन्हें परास्त नहीं कर सकता था। इसके साथ ही कर्ण अपने वचन और दान के लिए जाने जाते थे। वह कभी भी दान से पीछे नहीं हटते थे। पुराणों की माने तो महाभारत युद्ध के दौरान सभी को पता था कि कर्ण को हराना बहुत ही मुश्किल है। ऐसे में अर्जुन के पिता और देवराज इंद्र ने कर्ण से उनके कवच और कुंडल को लेने की योजना बनाई। कर्ण जब सूर्य देव की पूजा कर रहे थे, तब इंद्रदेव उनके पास एक भिखारी बनाकर कवच और कुंडल मांगने पहुंचते थे। इंद्रदेव के इस छल के विषय में सूर्यदेव ने कर्ण को सावधान कर दिया था। इसके बाद भी कर्ण ने कहा कि वह अपने वचनों से पीछे नहीं हटेंगे। कर्ण ने इंद्रदेव को कवच कुंडल दान दे दिए। इस पर इंद्रदेव ने कर्ण से प्रसन्न होकर कहा कि अगर तुम कुछ मांगना चाहते हो, मांग सकते हो, लेकिन कर्ण ने मना दिया था। कथाओं के अनुसार कर्ण के कवच और कुंडल की वजह से देवराज इंद्र को स्वर्ग में प्रवेश नहीं मिला। इसकी वजह उनका कर्ण से झूठ बोलकर कवच और कुंडलों का दान में लेना था। चंद्रदेव ने सूर्यदेव की मदद से सूर्य मंदिर के नीचे समुद्र के किनारे कर्ण के कवच और कुंडलों को छिपाकर कर रख दिया। कथाओं में बताया जाता है कि सूर्य और समुद्र देव कर्ण के कवच और कुंडलों की सुरक्षा करते हैं।